पिछले कुछ दिनों से Meghalaya के राज्यपाल Satya pal malik केंद्र सरकार के लिए मुसीबत बने हुए थे, क्योंकि वो अपने बयानों में बीजेपी को घेरते हुए कई गंभीर आरोप लगा रहे थे। Satya pal malik ने कृषि कानून को लेकर सरकार की नीति का खुलकर विरोध किया, साथ ही BJP Sarkar पर भ्रष्टाचार का आरोप भी लगाया, जिसे लेकर खूब बवाल मचा। मलिक ने कहा था कि उन्होंने भ्रष्टाचार को लेकर पीएम मोदी को पत्र भी लिखा था, लेकिन जब मलिक और मोदी के पत्राचार को लेकर आरटीआई लगाई गई तो चौंकाने वाला खुलासा हुआ। Meghalaya के राज्यपाल Satya pal malik ने कुछ दिन पहले Goa की BJP Sarkar पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था। उन्होंने ये भी कहा था कि Goa की BJP Sarkar में हो रहे कथित भ्रष्टाचार की जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी दी गई थी। उनके इस बयान के बाद राजनीतिक भूचाल तो आया ही, साथ ही एक आरटीआई भी दाखिल की गई, जिसमें भ्रष्टाचार को लेकर पीएम मोदी और Satya pal malik के बीच हुई बातचीत की जानकारी मांगी गई। हालांकि इस आरटीआई का अब जवाब आ गया है, जिसने और नए सवाल खड़े कर दिए हैं। दरअसल Goa राजभवन की ओर से जवाब में ये कहा गया कि दोनों के बीच हुए पत्राचार गायब हैं। अब इस जवाब ने पुराने सवालों का जवाब तो नहीं दिया, उल्टा कई नए सवाल खड़े कर दिए। अब Goa राजभवन के जवाब के मुताबिक पत्राचार हुआ था, इस बात पर तो मोहर लग चुकी है, लेकिन सवाल ये है कि ये गायब कैसे हो सकता है, क्योंकि राज्यपाल ने अगर पीएम को कोई पत्र लिखा है तो वो इतनी छोटी सी बात नहीं है। इससे राजभवन की लापरवाही साफ तौर पर जाहिर हो रही है। वहीं दूसरी तरफ ये भी कयास लग रहे हैं कि जानबूझकर पत्रों को गायब किया गया है, जिससे Satya pal malik के आरोप सही साबित ना हो जाएं। यानी कहा जा सकता है कि Satya pal malik ने जरूर उस पत्र में ऐसे बड़े खुलासे किए होंगे जो अगर बाहर आ जाते तो जबरदस्त बवाल मच सकता था, इसीलिए उन पत्रों को ही गायब कर दिया गया। बता दें कि Satya pal malik ने Goa सरकार पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए कहा था कि मैंने आवाज उठाई तो मुझे हटा दिया गया। Goa सरकार ने घर घर राशन बांटने की योजना शुरू की थी, ये सब उस कंपनी के कहने पर शुरू किया गया था जिसने सरकार को पैसे दिए थे। अब देखना होगा कि इस लापरवाही को लेकर केंद्र सरकार की तरफ से क्या प्रतिक्रिया आती है या सरकार इस पर भी लीपापोती कर बात को दबाने की कोशिश करेगी। db live ki report.